क्वेश्चन अगर नौ सेंटीमीटर भुजा वाले एक धात्विक घन तथा पाँच सेंटीमीटर इतना वाले का वाले एक ठोस घनाभ को पिघलाया जाता है और एकल घन बनाया जाता है। इस नए घन को पॉलिश करने में दस रुपये प्रति सेंटीमीटर की दर से लागत कितनी होगी? तो टोटल सरफेस एरिया बेसिकली इसका बोला गया है निकालने के लिए। तो सबसे पहले तो आप देखो नौ सेंटीमीटर भुजा वाले और इतना बीमा वाले के पिघला कर हमें एरिया फाइंड करना पड़ेगा। तो जो क्यूब का वॉल्यूम कितना होता है? क्यूब का वॉल्यूम होता है ए का क्यूब होता है तो नौ का हम क्यूब करेंगे, ये हो जाएगा सात सौ उनतीस। और क्यूबॉइड इसका वॉल्यूम होता है A into B into C यानी कि तेरह पाँच पैंसठ इंटू इकतीस, या फिर इसको ऐसे कर लेते हैं, इकतीस इंटू पाँच, एक सौ पचपन और इंटू तेरह। तेरह पाँच पैंसठ पाँच छः, तेरह पाँच पैंसठ और छः, ग्यारह इकहत्तर सात और तेरह सात कितने होता है बीस, दो सौ पंद्रह। अब इसको ऐड कर देते हैं, दो सौ पंद्रह और सात सौ उनतीस, नौ पाँच चौदह, दो और एक तीन, एक चार सात एक आठ सात और हो जाएगा टू, सत्ताईस चौवालीस भाई। और सत्ताईस चौवालीस कितना का होता है, पच्चीस पच्चीस सौ होता है, छब्बीस हो जाएगा कितना, छः सत्ताईस सात सत्तर आठ अट्ठाईस चौंसठ, अट्ठाईस का हो जाएगा आई थिंक. ओके, अब ये जो एरिया निकल कर है ना कितना, सत्ताईस चौवालीस दोनों का ऐड करने के बाद में सेंटीमीटर क्यूब है। हमें आ, क्या फाइंड करना होगा, इसका टोटल सरफेस एरिया फाइंड करना होगा। तो सबसे पहले इसका ये यानी कि साइड हमें निकालना पड़ेगा। तो साइड कैसे निकालेंगे, क्योंकि हमें घन बनाया गया है इसको, इस जो आपका बोला गया ना ये ये टोटल वॉल्यूम जो है ना इसको घन में, घन का ये वॉल्यूम है, ठीक है, जो नया घन बनाया गया उसका वॉल्यूम है। तो घन का वॉल्यूम होता है ए का क्यू, तो यहाँ से हम ए निकालना चाहो तो इसको क्यू रूट सत्ताईस चौवालीस, देखो सत्ताईस चौवालीस तो तेरह हम तो जानते हैं पंद्रह का नहीं होगा, पंद्रह का तो ज़्यादा होता है, इससे तीन हज़ार के लमसम में आता है, तो इससे कम यानी कि चौदह का होना चाहिए, यानी कि ए की वैल्यू कितनी होनी चाहिए चौदह, ठीक है, ए की वैल्यू चौदह ऐसे भी निकाल सकते हो कि चौदह का square one ninety six into चौदह करेगा तो नौ चौके छत वन नाइन्टी सिक्स इंटू छः गुना चार चौबीस, यानी कि यूनिट डिजिट चार आना चाहिए, तो इससे भी मैच कर रहा है। तो ए की वैल्यू कितनी होनी चाहिए चौदह होना चाहिए। और टोटल सरफेस एरिया क्या होता है टी एस ए, ये होता है सिक्स इंटू ए स्क्वायर, तो हो जाएगा, ओ यार हमें हमें इसको करने की जरूरत ही नहीं थी ना, फिर वही वैल्यू आ रही है वन नाइन्टी सिक्स और दस रुपये प्रति है, यानी कि दस, तो इसको मल्टीप्लाई भी नहीं करना था आपको, सत्ताईस चौवालीस और यहाँ पर जीरो, टोटल इतना खर्चा लगने वाला है ऑप्शन नंबर बी। हालांकि वैल्यू अलग आती तो दिक्कत होता, लेकिन यहाँ पर यही वैल्यू आ रही है तो फिर आपको ये निकालना भी नहीं था, सिर्फ यहाँ पर एक जीरो बैठा देते हैं, यानी कि गुना दस कर देते थे, आपका जो आंसर है निकल कर आ जाता।